ठंडी के मौसम में गर्मा गर्म खाना तो सबको पसंद आता है दोस्तों, तो इस ठंडी के मौसम में ज़रूर आप वेज मसाला खिचड़ी बना के ट्राई करिएगा, क्योंकि मैं एकदम गीली गीली एकदम बढ़िया तरीके से स्वादिष्ट खिचड़ी बनाने वाला हूं जो आपको पसंद ज़रूर आएगी। अगर पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। इस खिचड़ी को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर उड़द दाल लेंगे। तो बिना छिलके वाली उड़द दाल लिया हूँ दोस्तों आधा कप। तो ये हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, ये दाल यूज़ ज़रूर कीजिएगा। और इसके बाद हम यहाँ पर एक कप चावल लेंगे और चावल लेने के बाद दोनों को अच्छे से मिक्स करके और अच्छे पानी से दो बार धो लेंगे। और उसके बाद हम अच्छा पानी यहाँ पर ऐड करके और इसको फूलने देंगे, दाल को और चावल को दोनों को। फिर उसके बाद हम इस खिचड़ी को बनाने के लिए आगे चलेंगे। तो कुकर में हम यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल किए हैं, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा दोस्तों खिचड़ी में। तो दो तेज़पत्ता और इसके बाद हम यहाँ पर आधा चम्मच जीरा ऐड किए हैं। इसके बाद हम यहाँ पर आधा लहसुन अदरक का पेस्ट लिए हैं और इसके बाद हम चम्मच की सहायता से लहसुन और अदरक का पेस्ट को पका लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आ रही है। इसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे प्याज। तो दो प्याज मैं यहाँ पर बारीक चॉप करके ऐड किया हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर कड़ी पत्ता ऐड करेंगे, लगभग 10 से 15 पत्ती कड़ी पत्ता है दोस्तों यहाँ पर। बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आएगी। अच्छे से मिक्स करेंगे। जब तक हमारी प्याज सॉफ्ट नहीं होती है तब तक हमें इसको ऐसे ही चला चला कर प्याज को सॉफ्ट करना है। जब आपकी प्याज सॉफ्ट हो जाए तब हम यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड करेंगे आधा चम्मच। इसके बाद हम यहाँ पर एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे मैगी मसाला। बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आएगी, ज़रूर आप इसको ऐड कीजिएगा। पूरी पैकेट मैं यहाँ पर मैगी मसाला ऐड कर दिया हूँ। और इसके बाद हम गरम मसाला ऐड करेंगे आधा चम्मच। और इन सभी मसालों को हम अच्छे से चला चला कर पका लेंगे। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया दोस्तों मसालों की खुशबू आ रही है, ये देखिए। और इसका जो कलर है ना बहुत ही बढ़िया दोस्तों आ गया है। इसके बाद हम यहाँ पर आधी कटोरी मटर के दाने लिए हैं। इसके बाद यहाँ पर एक गाजर को इस तरह मैं चॉप करके लिया हूँ। इसके बाद मैं बीन्स छोटे टुकड़ों में ऐड किया हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर मैं यहाँ पर थोड़े से फूल लिया हूँ।
और इन सभी चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स करेंगे मसालों से। और आपको ऐसे ही दोस्तों मिक्स करना है दो मिनट तक। थोड़े से यहाँ पर सब्जियों के जूस निकलना स्टार्ट हो जाएंगे। दो मिनट तक आपको ऐसे करना है दोस्तों। उसके बाद हम यहाँ पर दाल और चावल को मिक्स करेंगे। बहुत अच्छे से फूल गए हैं दाल और चावल। और अच्छे से दोस्तों सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। दो मिनट तक आपको ऐसे मिक्स करते रहिए, बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आएगी। और ये सब चीज़ मिक्स होने के बाद अब बारी है यहाँ पर पानी। तो पानी हमें यहाँ पर ऐड करना है, पाँच कप ऐड करना है दोस्तों। तो आधा कप दोस्तों दाल थी और एक कप चावल था, तो हमें यहाँ पर पाँच कप पानी का इस्तेमाल करना है। अगर आप खिचड़ी को गीली गीली खाना पसंद करते हैं तो पाँच कप का इस्तेमाल कीजिए और नमक एक चम्मच ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद अब हमें इसे कैप लगाकर दो सीटी बजने तक का वेट करेंगे। जब दो सीटी बज जाएगी ना, तब हम समझ जाएंगे कि हमारी खिचड़ी अच्छे से पक गई है। तो यहाँ पर दो सीटी दोस्तों बज गई है और अब हमें इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। जब ये अच्छी तरह से ठंडी हो जाए ना, तब हमें इसे चेक करना है कि हमारी खिचड़ी जो है अच्छे से पकी है या नहीं। तो ठंडा होने के बाद कैप को निकाल कर देखते हैं। ये देखिए एकदम बढ़िया दोस्तों गीली गीली हमारी खिचड़ी तैयार हो गई है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए एकदम बढ़िया स्वादिष्ट महकती हुई हमारी यहाँ पर वेज मसाला खिचड़ी तैयार हो गई है। इस तरीके से बना के आप ट्राई करिएगा दोस्तों, बहुत ही स्वादिष्ट दोस्तों बनी हुई है। थोड़ा सा हम यहाँ पर धनिया पत्ती का छिड़काव कर देंगे क्योंकि बहुत ही बढ़िया दोस्तों ये वेज मसाला हमारी खिचड़ी तैयार हुई है। तो ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।